घातांक नियम विषय की प्रथम तल की प्रस्तुति में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं एक सवाल से। यदि मैं आपसे पूछूँ कि ये दो, ये शायद कुछ अधिक मोटा हो गया, चलिए कोई बात नहीं, दो घात तीन गुणा गुणा के चिन्ह के स्थान पर बिंदु का भी प्रयोग किया जाता है। यदि यह कहा जाए कि दो घात तीन गुणा दो घात पांच का मान ज्ञात कीजिए तो आप उसे कैसे निकालेंगे? अब मैं पतले पेन का प्रयोग करूंगा क्योंकि वो अच्छा नहीं दिख रहा। तो दो की घात तीन गुणा दो की घात पांच। मैं जानता हूं कि इसे हल करने की एक विधि तो आपको मालूम है। आप जानते ही हैं कि दो घात तीन बराबर है आठ और दो घात पांच बराबर होता है बत्तीस। और अब इन्हें गुणा करेंगे तो आठ गुणा बत्तीस होगा दो सौ चालीस जमा सोलह, तो ये हो जाएगा दो सौ छप्पन। तो हम इसे ऐसे हल कर सकते हैं और ऐसे करना ठीक इसलिए है क्योंकि ये निकालना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है कि दो की घात तीन और दो की घात पांच का मान क्या होगा। लेकिन यदि ये संख्याएं बहुत बड़ी हो जाएं तब इनका मान निकाल पाना थोड़ा कठिन हो जाएगा। इस विधि से तो घातांक नियम का प्रयोग करके मैं आपको बताऊंगा कि आप वास्तव में चरघातांकी या एक्सपोनेंशियल को आपस में गुणा कर सकते हैं बिना लंबी गणनाओं के। ये आपको बहुत ही सरल लगने लगेगा। तो चलिए देखते हैं कि दो की घात तीन गुणा दो की घात पांच का क्या अर्थ है। दो की घात तीन का अर्थ है दो गुणा दो गुणा दो, ठीक। और इसे गुणा कर रहे हैं हम दो की घात पांच से, तो ये होगा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो। तो यहां हमें क्या मिला? हमें मिला दो गुणा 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 दो। तो यहां हम वास्तव में दो को गुणा कर रहे हैं कितनी बार? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ बार। और इसे अगर हम यहां देखें तो ये हुआ दो की घात आठ। और यहां देखें तीन जमा पांच होता है आठ। तो स्पष्ट ये हुआ कि दो की घात तीन का मतलब है दो को हम तीन बार गुणा कर रहे हैं और दो घात पांच अर्थात इसको हम पांच बार गुणा कर रहे हैं और फिर हमें इन दोनों को गुणा करना है, मतलब हम दोनों को आठ बार गुणा कर रहे हैं। उम्मीद है आप समझ रहे हैं जो मैं समझाना चाहता हूं। अब हम दूसरा सवाल लेते हैं। यदि मैं कहूं सात का वर्ग गुणा सात घात चार, ये चार है, तो ये बराबर होगा सात गुणा सात के, ठीक। ये हो गया सात का वर्ग गुणा, और अब हम लिखेंगे सात घात चार को इस प्रकार, सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात। तो अब हम सात को सात से ही छह बार गुणा कर रहे हैं, यानी सात की घात छह। तो जब हम समान आधार के घातांकों को आपस में गुणा करते हैं, यही है कुंजी, तो हम घातों का योग कर सकते हैं। तो अगर सात की घात एक सौ लें गुणा सात घात पचास, ये एक उदाहरण है। बिना कंप्यूटर की सहायता के सात की घात एक सौ या सात की घात पचास का मान ज्ञात करना बहुत ही मुश्किल है। परंतु हम कह सकते हैं कि ये बराबर होगा सात की घात एक सौ जमा पचास के, जो कि बराबर होता है सात की घात एक सौ पचास। परंतु यहाँ इस बात को याद रखें कि हम यहाँ गुणा कर रहे हैं। यदि हम यहाँ लिखें सात घात एक सौ जमा सात घात पचास, तब हम ऐसा नहीं कर सकते। तब मैं उसे इस प्रकार सरल नहीं कर सकता। चलिए इसे ऐसे समझते हैं। यदि हम लें दो घात आठ गुणा दो घात बीस, तब तो हम इन पावर्स को आपस में जोड़ सकते हैं। तब हमें मिल जाएगा दो घात अट्ठाईस, ठीक? परंतु यदि यहाँ पर दो घात आठ जमा दो घात आठ हो, तब यदि हमें योग करना है तो हम इसे इस प्रकार सरल नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी एक तरीका है, हमारे पास है दो बार दो घात आठ। तो ये एक ही बात है जैसे दो गुणा दो घात आठ है कि नहीं? दो गुणा दो घात आठ, यानी दो घात आठ जमा दो घात आठ, तो ये है दो गुणा दो घात आठ। इसे हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, दो घात एक गुणा दो घात आठ। और दो घात एक गुणा दो घात आठ को जैसा हमने पहले किया, ये बराबर है दो की घात नौ के। हम ऐसा ही ऋणात्मक घातांकों के साथ भी कर सकते हैं। यदि हम यहाँ लेते हैं पाँच की घात ऋणात्मक एक सौ गुणा तीन रेज टू द पावर घात, सॉरी माफ कीजिएगा, ये तीन नहीं पाँच है, पाँच की घात ऋणात्मक एक सौ गुणा पाँच घात एक सौ दो, ये बराबर होगा पाँच के वर्ग के। बस हमें माइनस एक सौ में प्लस करना है एक सौ दो, ये पाँच है, वो मैं अपनी गलती के लिए क्षमा चाहता हूं। तो ये बराबर होगा पच्चीस के, पच्चीस। तो ये हुआ पहला घातांक नियम, एक्सपोनेंट रूल। और अब दूसरा नियम। अब यदि मैं आपसे पूछूँ कि दो घात दो घात नौ बटा दो घात दस किसके बराबर है? हम्म, थोड़ा सा मुश्किल है, पर कोई बात नहीं, इसमें भी यही नियम लागू होगा, क्योंकि इसे लिखने की दूसरी विधि है। हम जानते हैं इसे इस प्रकार भी तो लिखा जा सकता है कि दो घात नौ गुणा एक बटा दो घात दस, ठीक?
आप इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं, दो घात नौ गुणा दो घात ऋणात्मक दस। यहाँ हमने केवल इतना किया कि एक बटा दस घात दो को ऊपर ले जाकर घात को ऋणात्मक बना दिया। इसकी जानकारी तो आपको पहले से है। और अब एक बार फिर हम इन घातांकों को जोड़ेंगे। नौ जमा ऋण दस बराबर होगा दो घात ऋण एक, या हम कहेंगे ये बराबर है एक बटा दो के। है ना बहुत ही रोचक। आपके हर में घातांक कुछ भी हो, आप इसे अंश में ले जा सकते हैं, जैसा हमने यहाँ किया, बस उसे ऋणात्मक कर दीजिए। तो ये हमें मिल गया घातांकों का दूसरा नियम। अब हम कह सकते हैं कि ये बराबर है दो की घात नौ घटा दस, जो बराबर है ऋण एक के। और अब हम एक और सवाल लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ लेते हैं दस घात दो सौ बटा दस घात पचास। तो ये बराबर होगा दस घात दो सौ घटा पचास, जो होता है एक सौ पचास के। इसी प्रकार यदि हम लें सात घात चालीस बटा सात घात ऋणात्मक पांच, ये बराबर होगा सात घात चालीस घटा ऋण पांच के, माइनस नेगेटिव फाइव। तो ये बराबर होगा सात टू द फोर्टी फाइव. आप इसे इस प्रकार देखें और सोचें कि इससे क्या स्पष्ट होता है। हम इस समीकरण को इस प्रकार भी लिख सकते हैं, सात घात चालीस गुणा सात घात पांच, ठीक। हम इस एक बटा सात घात पांच को इस प्रकार भी लिख सकते हैं, सात घात पांच, और ये भी बराबर होगा सात घात पैंतालीस के। तो ये दूसरा घातांक नियम भी पहले नियम से कुछ अलग नहीं है, अर्थात हर के घातांक को यदि इसका आधार समान है और आप भाग कर रहे हैं तो आप इसे अंश के घातांक में से घटाएंगे। और अगर ये दोनों अंश यानी न्यूमरेटर में हैं, जैसे सात घात चालीस और सात घात पांच, यहाँ डिनोमिनेटर है ही नहीं और हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, हाँ दोनों का बेस सेम होना चाहिए, तब पावर्स को जोड़ सकते हैं। थोड़ा चेंज करके देखते हैं, बस एक तरकीब लगानी होगी। अब देखते हैं ये कितना होगा। दो की घात नौ गुणा गुणा चार, four to the to the hundred. शायद मुझे ये अभी आपको नहीं पढ़ाना चाहिए, अगले नियम को पढ़ाने तक आपको इंतजार करना होगा। चलिए संकेत देता हूं, ये वही है दो की घात नौ गुणा दो का वर्ग और इसकी घात एक सौ। और जो नियम मैं अब आपको बताऊंगा वो है, जब आपके पास कोई एक घातांक है और उस संख्या की भी एक घात है, तब इन घातों को आपको गुणा करना होगा। तो ये हो जाएगा दो की घात नौ गुणा दो की घात दो सौ। और पहले नियम के अनुसार ये होगा दो की घात दो सौ नौ। आज के लेसन में बस इतना ही। अगली बार इसे विस्तार से समझाऊंगा और मेरा विश्वास है कि अगली वीडियो देखने के बाद आप घातांक नियम के बारे में अच्छी तरह से समझ जाएंगे। नमस्कार।